दोपेर को खाने के बाद बहुत नीद आती है क्या कभी आपने सोचा है कि दोपेर को खाने के बाद आपको नीद क्यू आती है और इतनी ज्यादा नीद क्यू आती है अगर नहीं तो आप इस वीडियो में जानने वाले हो कि दोपेर को खाने के बाद इतने नीद क्यू आती ह इससे पहले अगर आप मैंनी चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और अगर आपको वीडियो ची लगे ताप लाइक और शेयर भी कर सकते हो देखे दरसल अगर आप दोपेर को बहुत ही ज्यादा मत्रा में खाना खाते हो या तो फिर आप ऐसा खाना खाते हो जिसमें कार्भो हाइडरीड हो yarni कि चावल वगेर आप बहुत ज्यादा खा देते हो इसके चलते आपकी बोटी उसको पचाने में बहुत ही ज्यादा एनरजी वेस्ट करती है यानि कि उसको बहुत ज्यादा एनरजी की ज़रुद पड़ती है जिसके चलते आप बहुत ही ठका हुआ और सुस्त महसूस करते हो और आपको बहुत ज्यादा नीद आती है दरसल डॉक्टर के अनुसार भी दोपैर को बहुत ही कम मात्रा में खाना चाहिए और आपको कार्गो हाइड़िट वाले खाने दोपैर को नहीं खाने चाहिए क्योंकि वो खाने में उसको पच्चने में ज्यादा टाइम लीता है देखे दरसल जब आप बहुत ज़्यादा मात्रा में खाना खाते हो तो इसके चलते आपकी बॉड़ी में इंशुलिन रिलीस होता है अब इस पैंक्रियास आपकी बॉड़ी में ब्लड शुगर लेवल को मेंटेन रखने के लिए इंशुलिन पैदा करता है अगर आप ज़्यादा मात्रा में खाते हो तो जायर से बात है कि आपका इंशुलिन और भी बढ़ा हुआ है और उसको पचने के लिए ज़्यादा खून की जरुरत परती है बॉड़ी को टोपर को बहुत ही जरादा नीन दाती है इससे बचने का भी भी अच्छा हो पाई है अगर आप जूब ओघरा करते हो तो काम करना है तो फिर आप स्टुडेंस है। जो कि टूरम होते है, जिनको दोपेर को खाने के बाद बहुत ज़्यादा नीन दाती है, उनको पड़ाई में काम करने में दिकत होती है, तो उनको अपने खाने में सबसे ज्यादा गौर करना चाहिए, देखे दर असल आपको दोपेर को कार्बो हाइडरेट वाले खाने नहीं खाने चाहिए, जैस